Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, आज के सेशन में 51 MCQ questions का प्रैक्टिस कराया जा रहा है। सभी क्वेश्चंस आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट होते हैं एंड वीडियो को शुरू से लास्ट तक एक एक क्वेश्चंस देखिएगा, किसी भी क्वेश्चंस को स्किप मत कीजिएगा। दोस्तों, धैर्य बना के देखिए, डेली बेसिस पे आप प्रैक्टिस करते रहिए जिससे आपका एक अच्छे लेवल पर तैयारी हो जाए। एंड दोस्तों, फिजिकल एजुकेशन के किसी भी कंपटीशन एग्जाम का आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो मेरे चैनल से जुड़ जाइए। सभी प्रकार के वीडियोज मेरे चैनल पे अवेलेबल हैं। जैसा कि सिलेबस के अकॉर्डिंग सभी टॉपिक का एक step by step theory session आपको पढ़ाया गया है एंड प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी हल कराया गया है and chapter wise MCQ questions का भी प्रैक्टिस कराया गया है एंड डेली बेसिस मैं आपको प्रैक्टिस करा ही रही हूँ। तो दोस्तों, जैसा कि आपका जो एग्जाम है जून मंथ में कंडक्ट कराने की संभावना है 100%, तो आप तैयारी करते रहिए और जो ही चुनाव बीतेगा आपके बहुत सारे वैकेंसीज आएंगी भी, लेकिन बट आपका तैयारी पहले से रहेगा तभी आपका एक सीट कंफर्म हो पाएगा दोस्तों। तो इसी मोटिवेशन के साथ चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है दोस्तों, शारीरिक शिक्षा शिक्षा पद्धति का एक अभिन्न अंग है जिसका उद्देश्य नागरिकों को शारीरिक, मानसिक, सार्वजनिक तथा सामाजिक रूप से शारीरिक गतिविधियों के माध्यम से सक्षम बनाना है। यह परिभाषा किसका है दोस्तों? मोस्ट इंपॉर्टेंट परिभाषा है। यह परिभाषा है चार्ल्स से बूचर का। नेक्स्ट है, निम्न में से किस भारतीय खिलाड़ी को Pierre de Coubertin fair play trophy नहीं मिली है? तो इसमें गुरु हनुमान कुश्ती को, माइकल फरेरा बिलियर्ड्स को मिला है, पीटी उषा एथलेटिक्स में इसको नहीं मिला है। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ स्थित है? अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति यानी IOC, international Olympic committee, जिसकी स्थापना 23 जून 1894 में बैरन पियरे डी कुबर्टिन के द्वारा किया गया और यह पेरिस के सरबोन नामक स्थान पर किया गया था। इसका जो मुख्यालय है लुसाने स्विट्जरलैंड है और इसके वर्तमान अध्यक्ष जो है थॉमस बॉक हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा लुसाने स्विट्जरलैंड।
नेक्स्ट है, प्रथम ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता खिलाड़ी का नाम है। तो दोस्तों जैसा कि प्राचीन ओलंपिक खेलों का सर्वप्रथम विजेता था कुरोबल, एक धावक था, और आधुनिक ओलंपिक खेलों का सर्वप्रथम विजेता जेम्स कुनोली था, वो भी अमेरिका का एक धावक था। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा जेम्स बी कॉलोनी, अमेरिका का। ठीक है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसा कौन सा देश है जिसने अब तक आयोजित सभी ओलंपिक 1980 को छोड़कर खेलों में पदक जीते हैं? तो वह दोस्तों है अमेरिका। नेक्स्ट है, ओलंपिक खेलों के उद्घाटन समारोह के मार्च पास्ट में सबसे आगे कौन से देश का दल रहता है? तो आपको पता है दोस्तों, सबसे आगे यूनान देश के दल रहता है, सबसे पीछे मेजबान देश होता है और बीच में अल्फाबेट के अनुसार सभी देश होते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा, सबसे आगे पूछा है तो यूनान। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की ओर से ओलंपिक खेलों में भाग लेने वाली प्रथम महिला खिलाड़ी है। तो दोस्तों इसमें मेरी लीला राव, नीलिमा घोष दोनों हैं, बट यहाँ पे माना जाएगा नीलिमा घोष को। नेक्स्ट है, एक ही ओलंपिक में रिकॉर्ड 7 स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलाड़ी हैं। तो दोस्तों वो हैं आपके तैराकी में मार्क स्पिट्ज, अमेरिका के। मार्क स्पिट्ज जो है वह 1972 म्यूनिख पश्चिमी जर्मनी ओलंपिक में 7 स्वर्ण पदक तैराकी में इन्होंने हासिल किया और इनके भी रिकॉर्ड को अमेरिका के ही माइकल फेल्प्स ने 2008 बीजिंग ओलंपिक में 8 स्वर्ण पदक प्राप्त करके तोड़ा था। माइकल फेल्प्स जो है अभी तक में 28 मेडल जीत चुके हैं, जिसमें 23 गोल्ड, 3 सिल्वर और 2 ब्रॉन्ज मेडल। इसलिए माइकल फेल्प्स को मेडल विनिंग मशीन के नाम से भी जाना जाता है। जैसा कि माइकल फेल्प्स 28 मेडल जीते हैं, 23 गोल्ड, 3 सिल्वर, 2 ब्रॉन्ज। किस किस ओलंपिक में जीते हैं? तो 2004 एथेंस ओलंपिक में माइकल फेल्प्स ने 8 पदक जीते, जिसमें 6 स्वर्ण और 2 कांस्य पदक। एंड 2008 में 8 स्वर्ण पदक जीते और 2012 लंदन ओलंपिक में 6 पदक जीते, जिसमें 4 स्वर्ण, 2 कांस्य पदक, 2 रजत पदक सॉरी।
और 2016 रियो ओलंपिक में 6 पदक जीते, जिसमें 5 स्वर्ण 1 रजत जीते। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक खेलों में सर्वाधिक 18 पदक 9 स्वर्ण पदक सहित जीतने वाली जिम्नास्ट खिलाड़ी का क्या नाम है दोस्तों? तो वो उसका नाम है लैरिसा लैटनिना, रूस की जिम्नास्ट थी जो 1964 टोक्यो जापान ओलंपिक में और पूरा 18 पदक जीती, जिसमें 9 स्वर्ण 5 रजत का 4 कांस्य पदक जीती। 9 स्वर्ण 5 रजत 4 कांस्य पदक, कुल 18 पदक। आज भी इसका रिकॉर्ड कोई नहीं तोड़ पाया है दोस्तों। ये ओलंपिक में सर्वाधिक पदक जीतने वाली महिला है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1968 ईस्वी में ओलंपिक मशाल जलाने वाली प्रथम महिला खिलाड़ी कौन है? तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं, ओलंपिक मशाल को सर्वप्रथम 1928 एम्स्टर्डम ओलंपिक हॉलैंड में ज्वाला स्टेडियम के मुख्य द्वार पर जलाया गया था और 1932 में इसको पुनः अपनाया गया, लेकिन आधिकारिक तौर पर प्रथम बार ओलंपिक मशाल 1936 बर्लिन ओलंपिक में मशाल को ओलंपिया से लेकर सभी महाद्वीपों से होते हुए ओलंपिक के आयोजन स्थल पर लाकर ज्वाला प्रज्वलित करने की शुरुआत हुआ और कार्ल डाइम ने मशाल दौड़ का प्रस्ताव पारित किया था। उसके बाद तो प्रथम बार आधिकारिक तौर पर मशाल जलाया गया 1936 बर्लिन ओलंपिक का, सबसे पहले 1928 में। एंड सबसे पहले महिला खिलाड़ी ने किसने मशाल जलाने वाली प्रथम महिला खिलाड़ी कौन है ओलंपिक में 1968 में वो भी की थी, तो वो है नेमी एनरिक्वेता। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा एनरिक्वेता बासिलियो। इसका पूरा नाम है नेमी एनरिक्वेता बासिलो सोटेलो। यह मैक्सिको की महिला थी जिन्हें मशाल से ज्वाला प्रज्वलित किया। नेक्स्ट दोस्तों, प्राचीन ग्रीस में अपोलो थे। तो दोस्तों प्राचीन ग्रीस में जैसे कि जीएस देवता को आकाश देवता, सूर्य देवता को अपोलो देवता, समुद्र देवता को पोसेडियन कहा जाता था। तो यहाँ पे अपोलो कौन थे? तो सूर्य देवता को अपोलो देवता कहा जाता था।
नेक्स्ट है, ग्रीस में डिस्कस होती थी। तो डिस्कस क्या है? चक्का फेंक, एक फेंकने की चीज होती थी। नेक्स्ट है, ग्रीस वासियों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो कृषि जो है वहां का मुख्य व्यवसाय था। नेक्स्ट है, नवजात दुर्बल शिशु मरने के लिए माउंट टाइगेट्स पर्वत पर किस काल में फेंक दिया जाता था? दोस्तों आप सबको पता है, मैंने डिटेल में पढ़ाया हुआ है, स्पार्टा काल में ऐसा किया जाता था। नेक्स्ट है, स्पार्टा में 18 वर्ष की उम्र में लड़के गोपनीय कोर में नामांकित किए जाते थे, जिसका नाम था, तो उसका गोपनीय कोर का नाम था क्रिप्टिया। क्या नाम था? क्रिप्टिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्पार्टा में खेल कूद के मैदान को क्या कहा जाता था? तो दोस्तों स्पार्टा में खेल कूद को मैदान को प्लेटेनिस्टॉस कहा जाता था और स्पार्टा में क्रमबद्ध शिक्षा प्रणाली को एगाग कहा जाता था और शिक्षा प्रणाली के कर्ता धर्ता को पैडोनोमस कहा जाता था। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतियोगिताओं में सर्वप्रथम नग्न हो जाने वाले कौन थे? तो वे थे स्पार्टावासी। नेक्स्ट है, व्यायामशाला में तेल के उपयोग की कल्पना किसने की? तो दोस्तों व्यायामशाला में तेल का प्रयोग सबसे पहले रोमवासियों ने किया। नेक्स्ट है, रक्तस्राव को रोकने का सबसे कारगर और तात्कालिक उपाय क्या है? तो इसका है चोट पर सीधा दबाव डालना। नेक्स्ट है, इनमें अधिक गंभीर क्या है? तो दोस्तों दबाव है कि अपघर्षण है कि क ख दोनों है, यानी यहाँ पे दोस्तों मोच जो है यानी स्प्रेन जो लिगामेंट की चोट होती है अत्यधिक खिंच जाने से होता है, यह सबसे गंभीर है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सी चोट की श्रेणी में आता है? तो दोस्तों यहाँ पे एब्रेजन और विदारण दोनों जो है वो चोट की श्रेणी में आता है, क ख यहाँ पे दोनों हो जाएंगे। नेक्स्ट है, चाकू, उस्तरा अथवा टूटे हुए शीशे जैसी तीक्ष्ण वस्तुओं के कारण हुए चोट को क्या कहेंगे? तो इसे हम कहेंगे कटा फटा चोट।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन मेरुदंडीय क्षति नहीं है? तो दोस्तों मेरुदंड में यानी जो रीढ़ की हड्डी है उसमें भंग भी हो सकता है, स्थान भंग भी हो सकता है, डिस्क का खिसकना भी हो सकता है, यहाँ पे चीर फाड़ नहीं है। नेक्स्ट है, लू से ग्रस्त व्यक्ति को किस प्रकार का प्राथमिक उपचार आवश्यक है? तो दोस्तों उसे कुछ देर तक धूप में लिटाएंगे नहीं, उसे एक गिलास शीतल जल देना, तुरंत लू लगने के जस्ट बाद जल नहीं दिया जाता है, कुछ देर आराम करने के बाद दिया जाता है। रोगी को घेर लेना, ये सभी गलत चीजें हैं। यहाँ पे करेंगे रोगी को शीतल स्थान पर पहले लिटा देंगे। क्या करेंगे? रोगी को शीतल स्थान पर पहले लिटा देंगे, ठीक है। उसके बाद दूसरा कार्य करेंगे, कुछ देर एक आध घंटे बाद उसको जल देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, CPR का पूरा नाम क्या है? तो दोस्तों CPR का पूरा नाम है कार्डियो पल्मोनरी रिससिटेशन, यानी कि जो सांस नहीं ले पा रहा है तो डॉक्टर के पास ले जाने से पहले हम उसके वक्ष एरिया पर बहुत तेजी से थपथपाते हैं और जिससे उसके सांस की जो क्रिया होती है चलती रहती है, इसी को CPR बोलते हैं, कार्डियो पल्मोनरी रिससिटेशन। नेक्स्ट है, ड्यूरेटिक्स मूत्रवर्धक क्या है? तो दोस्तों ड्यूरेटिक्स के बारे में मैंने आपको डिटेल में बताया हुआ है, जो ये डोपिंग से रिलेटेड है। इसे वेट रिड्यूसिंग दुर्ग भी कहा जाता है। ये इसके लेने के बाद मूत्र की मात्रा ज़्यादा मूत्र बढ़ जाता है, जिससे शरीर से निकल जाता है और शरीर का भार कम हो जाता है, इसलिए इसको वेट रिड्यूसिंग दुर्ग भी कहा जाता है। यह भार को कम करता है और ज़्यादा पेशाब बनता है, पानी मूत्र के रास्ते बाहर आ जाता है। और इसका प्रयोग भार से जुड़े खिलाड़ी जैसे कि weight lifting, wrestling and boxing खिलाड़ी करते हैं। एंड इसका तीन उपयोग किया जाता है दोस्तों, एक भार को कम करने के लिए, एक डोपिंग को छुपाने के लिए, क्योंकि इसके सेवन से यह नहीं पता चल पाता है कि खिलाड़ी ने कौन सा रसायन लिया है, और महिलाओं के मासिक धर्म के समय को परिवर्तित करने के लिए प्रयोग किया जाता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य की बाह में चालू उत्तोलक प्रणाली है। तो दोस्तों जैसे कि मैंने कई बार बताया हुआ है कि बाह को अगर फैलाएंगे तो वहां पे प्रथम प्रकार का उत्तोलक होता है, लेकिन जब मोड़ेंगे, फोरआर्म फ्लेक्शन करेंगे तो तृतीय प्रकार का उत्तोलक होता है वहां पे। तो चालू उत्तोलक सबसे ज्यादा हमारे शरीर में तो तृतीय प्रकार का उत्तोलक होता है, बट बाह में चालू उत्तोलक हमका राइट आंसर हो जाएगा तृतीय श्रेणी का उत्तोलक।
नेक्स्ट है ऑस्टियोलॉजी किसका अध्ययन है? तो ऑस्टियोलॉजी अस्थियों का अध्ययन है, एंथ्रोलॉजी जोड़ों का अध्ययन है, मायोलॉजी मांसपेशियों का अध्ययन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मांसपेशियों का अध्ययन कहलाता है, तो मायोलॉजी। नेक्स्ट है मानव खोपड़ी में अस्थियों की कुल संख्या कितनी है? तो आपको पता है कि मानव खोपड़ी में यानी स्कल में कुल 29 हड्डियां होती हैं, जिसमें खोपड़ी में क्रेनियल में 8, चेहरा में 14, कान में 6 एंड हायड बोन 1 जो कंठ पे होता है। तो यहाँ पे 29 नहीं दिया है, 22 दिया है, तो 22 आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है कलाई में कितनी कार्पल अस्थियां होती हैं? दोस्तों कार्पल अस्थियां कलाई की बात करें तो 8 और टार्सल जो टखने की बात करें तो 7 होती हैं। याद रखिएगा यहाँ कार्पल की बात कर रहा है, यहाँ पे 8 हड्डियां होती हैं। नेक्स्ट है मुक्केबाज की मांसपेशियां होती है। मुक्केबाज यानी बॉक्सर मसल्स किसे कहते हैं? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा सेरेटस एंटीरियर मसल्स। नेक्स्ट है गर्दन का जोड़ उदाहरण है। दोस्तों गर्दन का जोड़ किसका उदाहरण है? तो गर्दन का जोड़ जो है पीवट ज्वाइंट यानी कि धुराग्र संधि का एग्जाम्पल है, जिसमें सिर्फ रोटेशन मूवमेंट होता है। एक हड्डी का सिरा दूसरी हड्डी के नुकीले सिरे पर घूमता है। जो गर्दन का जोड़ है एंड रेडियस अल्ना जो हड्डी है, रेडियस जो है अल्ना हड्डी के ऊपर प्रोनेशन और सुपाइनेशन जैसी घूर्णन गति करती है, वो भी आपका पिवट ज्वाइंट में आ जाएगा। नेक्स्ट है समलंब यानी ट्रेपेजियम पेशियां सहायक होती है। तो गर्दन के पीछे की पेशी होती है ट्रेपेजियम, जो किस कार्य में सहायक होती है? गर्दन को पीछे धकेलने में सहायक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सीखने में प्रभाव का नियम किसने निरूपित किया? तो दोस्तों इसको निरूपित किया है थॉर्नडाइक ने। थॉर्नडाइक ने सीखने के 3 मुख्य नियम, लॉ ऑफ रेडीनेस यानी तत्परता का नियम, लॉ ऑफ एक्सरसाइज यानी अभ्यास का नियम, लॉ ऑफ इफेक्ट यानी प्रभाव का नियम दिया है, जिसके बारे में डिटेल में मैंने बताया हुआ है। थ्योरी सेशन आप जाके देख सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों एसआर थ्योरी का संबंध निम्न में से किसके साथ नहीं है? एसआर यानी कि स्टिमुलस रिस्पॉन्स थ्योरी, यानी पहले स्टिमुलस होता है, कोई चीज उसको दिखाई देता है तब रिस्पॉन्स होता है। जैसे भूखी बिल्ली है तो उसको भोजन दिखाई देता है तो उसके पाने के लिए रिस्पॉन्स करती है। तो इस प्रकार की चीजें थॉर्नडाइक के साथ, पावलोव के साथ, कोहलर के साथ है, बट स्किनर नहीं कहते हैं। स्किनर का कहना है RS पहले रिस्पॉन्स होता है तब स्टिमुलस होता है, तो यहाँ पे स्किनर नहीं है। नेक्स्ट दोस्तों, मनोविज्ञान आज किस रूप में परिभाषित किया जाता है? तो आपको पता है दोस्तों कि मनोविज्ञान को सबसे पहले आत्मा का विज्ञान, फिर मन का विज्ञान, फिर चेतना का विज्ञान और वर्तमान में इसे व्यवहार का विज्ञान कहा जाता है। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा व्यवहार और मानसिक प्रक्रिया का विज्ञान। नेक्स्ट है, मनोविज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? तो मनोविज्ञान का जनक पूछे या प्रायोगिक मनोविज्ञान का जनक पूछे तो यहाँ पे विलियम वुंट राइट होंगे। या व्यवहारिक मनोविज्ञान या प्रयोगात्मक मनोविज्ञान, क्योंकि क्वेश्चन बीपीएससी TI 2 में पूछ दिया था कि व्यवहारिक मनोविज्ञान के जनक कौन है, या प्रयोगात्मक मनोविज्ञान के जनक कौन है, एक क्वेश्चन पूछा हुआ था, तो आपका विलियम वुंट होंगे। अब जब आधुनिक मनोविज्ञान के जनक पूछे तो वहां पे विलियम जेम्स होंगे। और खेल मनोविज्ञान के पिता कोलमैन ग्रिफिथ और शिक्षा मनोविज्ञान के पिता थॉर्नडाइक और व्यवहारवाद के जन्मदाता वाटसन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी गेंद को कैच करने में आपका हाथ जानता है कि कब पकड़ना है। क्यों जानता है दोस्तों? जैसे हमारे शरीर में न्यूरॉन होते हैं मस्तिष्क में, तो जो न्यूरॉन होते हैं सेंसरी न्यूरॉन, मोटर न्यूरॉन्स होते हैं। जो सेंसरी न्यूरॉन्स होते हैं हमारे ज्ञानेंद्रियों से जो सेंसरी ऑर्गन है वहां से संदेशों को, सूचनाओं को लेकर के हमारे ब्रेन में पहुंचाता है। हमारे ब्रेन से डिस्कस करने के बाद जो मोटर न्यूरॉन होते हैं वो हमारे मसल्स या मांसपेशियों तक पहुंचाता है, जिससे के कारण हमारा हाथ जानता है कि हमको कौन सी वस्तु कब उठाना है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका सहभागी पेशियां मस्तिष्क को अपवाही संकेत पा रही है, यानी मोटर न्यूरॉन इसको संकेत दे रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेशी शरीर आपदा यानी बॉडी डिजास्टर की स्थितियों के लिए सामना करो या भागो, फेस और रन अवे की स्थिति ग्रहण कर लेता है जब तंत्रिका तंत्र सक्रिय रहता है। तो तंत्रिका तंत्र सेंट्रल जो नर्वस सिस्टम होता है तीन प्रकार का होता है, CNS, PNS, ANS। CNS मतलब सेंट्रल नर्वस सिस्टम जिसमें ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड होता है। PNS जिसमें पेरिफेरल नर्वस सिस्टम होता है जिसमें 43 जोड़े नाड़ियां होती हैं, जिसमें 12 जोड़े कंठल नाड़ी मस्तिष्क से निकलती हैं और 31 जोड़े स्पाइनल नाड़ी निकलती हैं। और तीसरा होता है ANS यानी ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम जिसमें सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक होता है। तो जो सिंपैथेटिक होता है यानी कि अनुकंपी तंत्रिका जो होती है वो आक्रामक के समय, गुस्सा के समय, अचानक विपत्ति के समय एक्टिव रहता है। और जो हमारा पैरासिम्पैथेटिक होता है, परानुकंपी तंत्रिका तंत्र, वो हर्ष, खुशी, शांत अवस्था में एक्टिव रहता है। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका सेंसिटिव यानी कि अनुसंवेदी तंत्रिका तंत्र, या इसको आप कह सकते हैं सिंपैथेटिक भी। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है संवेग यानी मोमेंटम को परिभाषित करते हैं। तो संवेग क्या होता है? जैसे कि दुख, सुख का भावना उत्पन्न होना, गुस्सा आना, ये सभी चीजें आपका होगा तो क्षोभ के रूप में आपको यहाँ पे परिभाषित कर सकते हैं। नेक्स्ट है एक भरोसेमंद मनोवैज्ञानिक के जांच का क्या अर्थ है? तो दोस्तों इसका अर्थ है माप की सुसंगति होना चाहिए, कंपैटिबिलिटी ऑफ मेजरमेंट होना चाहिए। नेक्स्ट है उत्तम कार्यक्रम नियोजन की निम्न विशेषता है। तो दोस्तों उसमें विशेषता होना चाहिए, सहयोगात्मक होना चाहिए, लचीलापन, तीनों चीजें होना चाहिए। तो यहाँ पे उपरोक्त में से कोई नहीं राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है पाठ्यक्रम सहभागी क्रियाओं का महत्व निम्न है। तो पाठ्यक्रम सहभागी क्रियाओं का पाठ्यक्रम में प्रगति करने के लिए होता है, खाली समय का सदुपयोग होता है, सामाजिक विकास होता है। तो यहाँ पे सभी चीजें हो जाएंगी, तो उपरोक्त सभी यहाँ पे राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है बालकों द्वारा विद्यालय में क्रिया करने पर जो उनमें व्यवहारिक परिवर्तन होता है उनके विषय में सूचना एकत्रित करके एवं उनकी व्याख्या करने की प्रक्रिया ही मूल्यांकन कहलाती है। तो यह परिभाषा किसकी है, बात किसने कहा है? तो क्विलन और हन्ना ने इस बात को कहा है। नेक्स्ट है आयु के आधार पर शिविर का विभाजन नहीं है। तो दोस्तों आयु के आधार पर बाल शिविर, वृद्ध शिविर, किशोर शिविर हो सकता है, बट वार्षिक शिविर नहीं होगा। नेक्स्ट है ई.के. फ्रैक्टवेल ने माध्यमिक विद्यालय में प्रचलित पाठ्यक्रम सहभागी क्रियाओं को निम्न प्रकार बताए हैं। तो वे बताए हैं आपका 6 प्रकार के बताए हैं। नेक्स्ट है एडगर जी जॉनसन तथा रोलैंड सी फ्रांस ने पाठ्यक्रम सहभागी क्रियाओं के प्रकार बताए हैं, तो उन्होंने 9 बताए हैं। नेक्स्ट है दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि जे.बी. वाटसन ने सीखने के किस सिद्धांत की खोज की? तो परीक्षण और सिद्धांत की खोज किया।
नेक्स्ट है, 20वीं शताब्दी में व्यवहारवादी संप्रदाय का जन्मदाता निम्न में से कौन था? तो दोस्तों व्यवहारवादी संप्रदाय का जन्मदाता थे जेबी वाटसन। कौन थे? जेबी वाटसन। जैसा कि मनोविज्ञान को सबसे पहले आत्मा का विज्ञान, फिर मन का विज्ञान, फिर चेतना का विज्ञान, फिर लास्ट में व्यवहार का विज्ञान जो वर्तमान में बना हुआ है। आत्मा का विज्ञान कहा अरस्तु प्लेटो ने, मन मस्तिष्क का विज्ञान कहा पेम्पोनोजी ने 17वीं शताब्दी में, चेतना का विज्ञान 19वीं शताब्दी में विलियम वुंट, विलियम जेम्स ने, एंड व्यवहार का विज्ञान 20वीं शताब्दी में Watson, Woodworth, Skinner, Thorndike, McDougall ने किया। मेन थे आपके वाटसन। मनोविज्ञान को शुद्ध मनोविज्ञान या निश्चित मनोविज्ञान कहा वाटसन ने। नेक्स्ट है, वह ओलंपिक का कौन सा मेजबान देश है जिसे मेजबानी में कोई स्वर्ण पदक प्राप्त नहीं हुआ? जब मेजबानी कर रहा था तब की बात हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर है मॉन्ट्रियल कनाडा 1976। तो दोस्तों ये था आज के सेशन में 51 MCQ questions का प्रैक्टिस। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। जो भी डाउट होगा कमेंट में बताइए, जो भी कमियां होंगी कमेंट में बताइए, और इसी तरह डेली बेसिस पे आप प्रैक्टिस करते रहिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए कि और लोगों तक ये वीडियो पहुँच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।